फना इश्क में मर जावा जो की इश्क में मर जावा का थर्ड सीजन है जल्दी ही हमें कलर्स टीवी पर एंटर्टेन करता नजर आएगा शो में जैन इमाम और रीम शेक नजर आने वाले हैं और इनके साथ अक्षित सुखी जब भी नजर आएंगे ये हम आपको बता चुके हैं अब इसका सेकेंड प्रोमो आउट हो गया है जो फर्स्ट प्रोमो से भी जादा ग्रैंड है क्योंकि यहां पर जैन इमाम यानी अगस्ते की एंटरी होती है एक हेलिकॉप्टर से दिखाया जाता है कि किस तरह से रीमशेक का केरेक्टर पाखी अपनी ही लाइफ में मस्त है लेकिन ये जो अगस्ते है वो पाखी का आसमान और उसकी जमीन बनना चाहते हैं अगस्ते हर वक्त पाकी पर नजर रखते हैं आगे प्रोमो में दिखाया जाता है कि पाकी से एक लड़का बात करता है और वो उसे बोलता है कि मैं आपको ड्रॉप कर दूँगा और ये बात अगस्ते को पता चल जाती है क्योंकि वो पाकी के हर मुवमेंट पर नजर रखता है जिसके बाद वो उस बंदे को उसकी बाइक के साथ ही जला देता है यहां से पता चलता है कि अगस्ते का जो पाकी के लिए प्यार है वो प्यार की हद को पार करके obsession तक पहुँच चुका है और जो पाकी के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा यहाँ जैन और रीम की जो जोडी है वो बहुत अच्छी लग रही है एक दूसरे के साथ लेकिन सबी जानते हैं कि जैन इमाम का जो character है वो psychotic lover का है पाकी इस character को इस अगस्ते को किस तरह से अपनी life में handle करेगी वो देखना interesting रहेगा वहीं ये भी देखना काफी अच्छा होगा कि जो positive lead character होगा अक्षित सुखी जागा वो किस तरह से पाकी को इस situation से निकालता है ये शोग का बॉन एर जाएगा इसकी अभी तक कोई detail सामने नहीं आई है